अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप में भारतीय टीम शानदार प्रदर्शन कर रही है। इंडियन टीम के कई खिलाडियों ने अपने हैरत अंगेज प्रदर्शन से सभी को अपनी ओर आकरशित भी किया है। वही 27 और 28 जन्वरी को बैंगलूरू में IPL की नीलामी भी होनी है। भारतीय टीम के कुछ ऐसे चहरे हैं जिन पर IPL नीलामी के दोरान पैसों की बारिश हो सकती है। अनुकूल रॉई अपनी शानदार गेन बाजी के बतौलत रातो रात स्टार बनने वाले अनुकूल रॉई पर IPL वालों की नजर है। हाला कि इस साल होने वाली IPL नीलामी के लिए अनुकूल की बेस प्राइज 20 लाक रुपे रखी गई है। अनुकूल ने अंडर 19 विश्वकप में पापूआ न्यूगिनी के खिलाफ 14 रंदे कर 5 विकेट और जिंबावे के खिलाफ 20 रंदे कर 4 विकेट ले थे। शुभम गिल पंजाब के शुभम गिल अपनी धमा के तर बल्लेबाजी के लिए अभी से मशूर हो रहे हैं। 18 साल के शुभम ने अपनी पारी के दोरान शॉट आंजब शॉट खेल कर विराट कोहली की याद दिला दी। कमलेश नागर कोटी भारती अंडर 19 क्रिकेट टीन के गेंद बास कमलेश नागर कोटी पर भी इस साल IPL वाले कड़ी नज़र रख रहे हैं। अनुकूल की तरह कमलेश की भी बेस प्राइज 20 लाग रुपे रखी गई है। अंडर 19 विश्व कप में कमलेश नागर कोटी ने 149 किलोमीटर प्रती घंडे की रफतार से गेंद बासी कर सबको हैरत में डाल दिया है। इसके अलावा उन्होंने आस्ट्रेलिया के खिलाफ तीन विकेट लेकर जीत में अहम भूमी का भी निभाई थी। अंडर 19 टीन के कप्तान प्रिथवी शौ ने घरेलू मैचों में लगातार अच्छा प्रदर्शन किया है। अपने पहले ही रनजी मैच में शतक बनाने वाले शौ के नाम नो फर्स्ट क्लास मैचों में पांच शतक और तीन अर्ध शतक शामिल हैं। वर्ड कप में भी इनोंने आस्ट्रेलिया के खिलाफ 94 रन की बहतरीन पारी खेली। आईपिल 11 में लगने वाली बोली से पहले ही शौ के बल्ले के लिए एक बड़ी कंपनी ने करार भी कर लिया है। हो सकता है आईपिल 11 में इन सभी खिलाडियों को खेल देखा जाए।